हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में Leasing की Meaning, Features, उसके एलिमेंट्स और उनके Types के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि Leasing होती क्या है। तो देखिए, Leasing एक financial services का टर्म है। बेसिकली ये सोर्स ऑफ फाइनेंस भी है, क्योंकि इसके थ्रू क्या होती है, फाइनेंसिंग की जो नीड है ना वो कंप्लीट होती है। तो ये financial services क्यों है? क्योंकि यहाँ पे बेसिकली फाइनेंस से रिलेटेड सर्विस प्रोवाइड की जा रही है। मतलब फाइनेंस की जो नीड है किसी पर्सन की, किसी कंपनी की, वो पूरी हो जाती है, इसीलिए इसको सोर्स ऑफ फाइनेंस भी कह रहे होते हैं। तो बेसिकली होता कैसे, कैसे सोर्स फाइनेंस की नीड पूरी हो जाएगी, ये कैसे ये वर्क करता है। तो बेसिकली Leasing क्या होता है, एक अरेंजमेंट है। क्या है Leasing? एक अरेंजमेंट है, जैसे हम कहते हैं ना एक कॉन्ट्रैक्ट है, एग्रीमेंट है, तो पूरा एक प्रोसेस है जिसको हम Leasing कहने वाले हैं, कॉन्ट्रैक्ट है जिसको हम Leasing कहने वाले हैं। उसमें होगा क्या, अ, उस प्रोसेस में या उस कॉन्ट्रैक्ट में या उस अरेंजमेंट होते क्या है, होता क्या है कि जो एसेट्स का ओनर होता है वो अपनी एसेट्स को यूज़ करने की पावर किसी दूसरे पर्सन को ट्रांसफ़र कर देता है, राइट। और लेकिन सिर्फ यूज़ करने की पावर ट्रांसफ़र करेगा, ओनर्स, अ, जो ओनरशिप है, जो एसेट्स की ओनरशिप है वो ट्रांसफ़र नहीं करेगा। तो इसी अरेंजमेंट को, इसी एग्रीमेंट को ही Leasing कहा जाता है। So basically what leasing is an arrangement in which right to use the assets is transfer to another person, है ना। एसेट्स को यूज़ करने की जो पावर है वो किसी दूसरे पर्सन को ट्रांसफ़र की जा रही है, किसके through? By the assets owner. Owner अब राइट एसेट्स को यूज़ करने की पावर किसी और को दे रहा है, लेकिन without transferring the assets ownership, ownership transfer किए बिना एसेट्स तो मेरी ही रहेगी, लेकिन आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। That is what leasing. अब ऐसे ही तो कोई यूज़ करने की पावर नहीं देगा, बट ऑब्वियस सी बात है उसको कुछ रिटर्न मिलना चाहिए, consideration, that is your lease rent. तो इसमें होता क्या है, financial services क्यों है? क्योंकि कहीं ना कहीं जो सेकेंड पार्टी है जिसको राइट टू यूज़ मिला है, जिसको एसेट्स यूज़ करने की पावर मिली है, उसको बिना एक हैवी कैपिटल लगाए, उसको परचेज किए, उसको एसेट्स मिल गई। आखिर वो, आखिर वो फंड इकट्ठा करता, कैपिटल इकट्ठा करता, तो उससे उस एसेट्स को परचेज करता, लेकिन एसेट्स परचेज करके करता क्या, उसका यूज़ करता। तो बिना वो हैवी इन्वेस्टमेंट के ही, बिना फंड इकट्ठा किए ही आपको वो एसेट्स यूज़ करने की पावर मिल गई इन इंस्टॉलमेंट। आप थोड़ा थोड़ा पैसा करके दे रहे हैं, लीज रेंट दैट इज। तो ये क्या हो गया, ये एक तरीके से सर्विस हो गई। कैसे सर्विस हो गई? financial services हो गई, सोर्स हो गया कैपिटल का। क्यों? क्योंकि पर्टिकुलर सेकंड पार्टी को एसेट्स भी मिल गई, यूज़ करने को भी हो गया, लेकिन उसको हैवी कैपिटल की इन्वेस्टमेंट नहीं हुई, मतलब पैसा ज़्यादा देना नहीं पड़ा, उसको परचेज नहीं करना पड़ा। इसीलिए इसको सोर्स ऑफ फाइनेंस भी कहते हैं और financial services भी कहते हैं। क्लियर है? तो बेसिकली अगर देखा जाए तो Leasing क्या हुआ, लीज एक कॉन्ट्रैक्ट होता है जहाँ पर एक पार्टी ना, which one party the lessor, जिसको हम लेसर बोलते हैं, जो कि कौन होता है, एसेट्स का ओनर होता है। तो जहाँ पे एक पार्टी जो कि एसेट्स की ओनर होती है, जिसको हम लेसर बोलते हैं, वो दूसरी पार्टी को, दूसरी पार्टी उसको हम लेसी बोलेंगे, उसको एक एक्सक्लूसिव राइट देती है कि आप इस एसेट्स को यूज़ कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या निकला, लेसी वो पार्टी होती है जिसको एसेट्स यूज़ करने को मिलता है, और लेसर कौन होता है? लेसर वो होता है जिसकी वो एसेट्स होती है, ओनर जो ट्रांसफ़र कर रहा है राइट, उसको हम लेसर बोलते हैं। तो जब लेसर क्या करता है, लेसी को राइट दे देता है, एक्सक्लूसिव राइट देता है यूज़ करने का एसेट्स को for a usually for a specified time period, मतलब एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए, परमानेंटली नहीं देने वाले हैं, कुछ एक स्पेसिफिक समय के लिए देंगे। In return for the payment of rent. In return उसको क्या मिलना चाहिए? कुछ रेंट मिलना चाहिए, कुछ पेमेंट, कुछ कंसिडरेशन मिलना चाहिए, जिसको लीज रेंट कहते हैं। तो इस पूरे ही एग्रीमेंट को ही, जहाँ पे ये बात डिसाइड हुई ना, इसी को कहते हैं leasing. Leasing contract, leasing arrangement, leasing agreement या Leasing हुआ है। Leasing होने का मतलब यही चीज़ हुई है कि राइट टू यूज़ ट्रांसफ़र किया गया, ओनरशिप ट्रांसफ़र नहीं की गई, स्पेसिफाइड टाइम पीरियड के लिए इन अ कंसिडरेशन हुई है। क्लियर है? तो अब हम बात करते हैं कि इसकी एलिमेंट्स की, कि कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं Leasing में, या क्वेश्चन में कभी-कभी पूछा जाता है कि कंपोनेंट बताइए, कॉन्स्टिट्यूएंट्स बताइए जो Leasing को कंप्लीट करते हों। तो इस तरह की चीज़ों के लिए इंपॉर्टेंट बात क्या होगी जो भी हम डिस्कस करेंगे। तो Leasing कैसे बनता है, क्या-क्या एलिमेंट है। तो सबसे बड़ी बात है Parties टू अ लीज। इस Leasing में क्या होगी, कुछ Parties इन्वॉल्व है। बेसिकली कौन सी पार्टी इन्वॉल्व है, दो party, lessor and lessee. Lessor कौन हो जाता है, लेसर क्या होता है, इक्विपमेंट का जो ओनर होता है, है ना, जो अपना, जो ओनरशिप है वो बिना ट्रांसफ़र किए सिर्फ राइट टू यूज़ ट्रांसफ़र कर रहा है, उसको हम क्या कहते हैं, लेसर कहते हैं, ओनर एसेट्स का, राइट। उसके अलावा लेसी कौन होता है, जो वो राइट एक्वायर कर रहा है, जिसको हमने ये ट्रांसफ़र किया है कि अब आप एसेट्स यूज़ कर सकते हैं। तो जो पर्सन एसेट्स को यूज़ करने का राइट लेता है ना, वो क्या कहलाता है, लेसी। तो लीज रेंट कौन देगा, लेसी देगा। लीज रेंट मिलेगा किसको, लेसर को मिलेगा। क्लियर है? ओनरशिप किसके पास रहेगी, लेसर के पास, क्योंकि वही तो ओनर है। लेसी क्या करेगा, सिर्फ सिर्फ राइट टू यूज़ पाता है। क्लियर है? तो इसको बोलते हैं Parties टू अ लीज। दूसरी चीज़ और क्या होती है Leasing के लिए, लीज्ड एसेट्स। भाई यहाँ पे पूरा ट्रांसफ़र करने की बात हो रही है, तो बट ऑब्वियस बात किस चीज़ को ट्रांसफ़र करेंगे, किसी एसेट्स को ट्रांसफ़र करने की बात की जा रही है, तो that is leased assets. तो ये जो एसेट्स होता है वो कुछ भी हो सकता है, कोई भी ऑटोमोबाइल, लैंड, फैक्ट्री का कोई भी कंज्यूमर ड्यूरेबल प्रोडक्ट हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकती है, राइट। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, only tangible assets can be leased. जिस इनटेंजिबल एसेट्स नहीं, जिसको आप टच नहीं कर सकते, फील नहीं कर सकते, सॉरी टच नहीं कर सकते, जो विजिबल नहीं होती है, सिर्फ टेंजिबल एसेट्स ही आप लीज कर सकते हैं, मतलब जो आप टच कर सकते हैं, जो विजिबल होती है, उन्हीं चीज़ों को आप क्या कर सकते हैं, लीज कर सकते हैं, है ना। आप इंटेंजिबल एसेट्स को लीज नहीं कर सकते हैं। और ऐसा क्यों, इंटेंजिबल एसेट्स को हम क्यों नहीं लीज कर सकते, क्योंकि Leasing का जो प्राइम एलिमेंट है वो क्या है, पोजेशन देना। तो जब कोई चीज़ फिजिकल मोड में होगी ही नहीं तो आप उसको उठा के देंगे किसको, क्योंकि एसेट्स फिजिकली ट्रांसफ़र हो जाएगी, पोजेशन किसी और के पास होगा, एसेट्स होगी किसी और के पास, ओनरशिप नहीं होगी, राइट। सपोज करिए ए और बी हैं, तो ए और बी के केस में क्या होगा, ओनरशिप एक ही रहेगी, लेकिन एसेट्स किसके पास होगी, एसेट्स ए के पास नहीं रहेगी। एसेट्स का जो पोजीशन है, एसेट्स हो फिजिकली किसके यहाँ दिखेगी, एसेट्स फिजिकली बी के यहाँ दिखेगी, क्योंकि बी को क्या मिल रहा है, राइट टू यूज़ मिल रहा है। तो फिजिकल पोजीशन जो होता है वो किसके पास होता है, लेसी के पास होता है, क्योंकि वो उसे यूज़ करने का राइट पाया है। सिर्फ ओनरशिप किसके पास होती है, लेसर के पास होती है।
तो जब इंटेंजिबल एसेट्स होगा जो दिख ही नहीं रहा है फिजिकल, फिजिकल उसकी कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं होगी, तो उसको आप ट्रांसफ़र कैसे करेंगे, वो दूसरी पार्टी के पोजीशन में कैसे जाएगा। तो दैट्स वाई लीज्ड एसेट्स हमेशा कैसी होती है, फिजिकल एसेट्स होंगी, मीन्स टेंजिबल एसेट्स होगी। इसके अलावा लीज पीरियड इंपॉर्टेंट होता है। Leasing में लीज पीरियड का होना कंपलसरी है। मतलब लीज पीरियड का सेंस क्या होता है, जिस टाइम पीरियड के लिए लीज की गई है, जितने टाइम पीरियड के लिए राइट टू यूज ट्रांसफर किया गया है, उसको हम क्या कहते हैं, लीज पीरियड कहते हैं। तो टर्म ऑफ लीज और lease period is the period for which agreement of lease shall be in operation, right. जब तक ये एग्रीमेंट वर्क में रहेगा, मतलब जब तक आपको राइट टू यूज़ मिला हुआ है, तो right to use a particular property और an assets will be transfer under lease for a particular period. एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए हम ये राइट टू यूज़ ट्रांसफर करेंगे। The period for which right is transfer will have mention in the agreement. और वो चीज़ जितने भी टाइम पीरियड के लिए आप एग्रीमेंट में, जितने भी टाइम पीरियड के लिए आप राइट टू यूज़ दे रहे हैं, फिजिकल पोजीशन एसेट्स की, फिर आपके एग्रीमेंट आपके कॉन्ट्रैक्ट में ज़रूर मेंशन होना चाहिए। और वही टाइम पीरियड क्या कहलाता है, लीज पीरियड कहलाता है। याद ये रखना है कि कभी भी एसेट्स को ये जो लीज पीरियड है वो परमानेंटली नहीं हो सकता, मतलब हमेशा के लिए राइट टू यूज़ ट्रांसफ़र कर रहे हैं। जहाँ आपने हमेशा के लिए कर दिया, परमानेंटली कह दिया, तो फिर वो लीज ही कहाँ रह गया, वो तो सेल हो गया ना, क्योंकि सेल में परमानेंटली ट्रांसफ़र हो जाती है, ओनरशिप भी ट्रांसफ़र हो जाती है परमानेंटली, एसेट्स भी हमेशा के लिए आप ही के पास एसेट्स रहेगी, तो तो लीज हो गया, वो सेल हो जाती है आपकी। अच्छा, हायर परचेज में भी डिफरेंस यही होता है। हायर परचेज में क्या होता है, पोजीशन तो उनके पास रहती है, ओनरशिप भी ट्रांसफ़र हो जाती है। ओनरशिप कब ट्रांसफ़र होती है, लास्ट इंस्टॉलमेंट के ड्यूरेशन पे, पर यहाँ ऐसा कोई लास्ट इंस्टॉलमेंट नहीं होता है, तो यहाँ पे ओनरशिप ट्रांसफर होने की बात ही नहीं होती है। क्लियर है? तो that is all about lease period. इसके अलावा एलिमेंट में और क्या हो जाएगा आपका, लीज रेंट का होना ज़रूरी है। लीज रेंटल का मतलब क्या होता है, it refers to a consideration received by the lessor in respect of transaction. मतलब जो भी ट्रांजेक्शन की गई, जो भी राइट टू यूज़ दिया गया, उसके रिगार्डिंग जो कंसिडरेशन रिसीव होगा, किसको रिसीव होगा, ओनर को रिसीव होगा एसेट्स के, है ना। मतलब जिस जो एसेट्स का मालिक था, मतलब कौन था, लेसर। तो लेसर को जो कंसिडरेशन इन रिटर्न मिलता है फिजिकल पोजीशन और राइट टू यूज़ देने की वजह से, जो उसको कंसिडरेशन इन रिटर्न जो मिल रहा है ना, that is called lease rent, है ना। और Operating lease की अगर बात करते हैं तो Operating lease एक Types ऑफ लीज होता है। उस लीज की अगर बात करते हैं तो वहाँ पे ना, यहाँ पे कंसिडरेशन जो दिया जाता है इन रिटर्न, जो रेंट आपको रिसीव हो रहा है लेसर को, उसमें और भी बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड, जैसे इंटरेस्ट हो जाता है, कोई चार्ज अगर लेसर बॉन्ड करता है, मतलब जैसे कि उसके थ्रू बियर किया जा रहा है रिपेयर का, मेंटेनेंस का खर्चा, इंश्योरेंस का खर्चा, अगर पर्टिकुलर एसेट्स का जो ये सब खर्चे हैं अगर वो बियर करती है कौन, लेसर, क्योंकि ओनर है वो, तो अगर Operating lease होती है ना तो ये सारा खर्चा भी कौन बेयर करता है, लेसी। तो वो लीज रेंट में ना ये सारे खर्चे भी इंक्लूड कर दिए जाते हैं, है ना। इसके अलावा आपका डेप्रिसिएशन वगैरह हो गया, सर्विसिंग चार्जेस हो गया, इस तरह के जितने भी खर्चे हैं ना वो सब के सब लीज रेंट में इंक्लूड कर दिए जाते हैं, ये सभी पे किए जाते हैं अगर वो Operating lease का केस होता है तो, राइट। तो ये हमारा क्या हो गया, एलिमेंट्स हो गए। अब हम बात करते हैं Features ऑफ Leasing. क्या क्या Features है, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है Leasing की। तो पहली बात तो कॉन्ट्रैक्ट का होना ज़रूरी है। एक एग्रीमेंट, एक कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है जहाँ पे ओनर और यूज़र दो लोग हैं, एक की एसेट्स होगी, दूसरा उसको यूज़ करने की जिसको यूज़ करने का राइट मांग रहा होगा। तो दो Parties होंगी, दो लोग होंगे जिनके बीच में कॉन्ट्रैक्ट होगा, राइट। तो एसेट्स का होना मैंडेटरी है। Features क्या है यहाँ पे, एक एसेट्स होती है, एक प्रॉपर्टी होती है जिसको लीज किया जा रहा है। तो Lease Financing कॉन्ट्रैक्ट में जो सब्जेक्ट मैटर क्या होगा, वो पर्टिकुलर एसेट्स, क्योंकि एक की वो एसेट्स है, दूसरा उसको यूज़ करने का राइट मांगेगा, है ना। तो एसेट्स जो है उसका इंपॉर्टेंट फीचर था। लीज पीरियड होना इंपॉर्टेंट है, लीज पीरियड नॉन कैंसिलेबल होता है, है ना। तो financial lease, Operating lease अलग अलग होती है। तो financial lease के केस में वो नॉन कैंसिलेबल भी होता है। तो बेसिकली लीज पीरियड का मतलब क्या होगा, जितने टाइम पीरियड के लिए वो ऑपरेशन में है। रेंटल पेमेंट होता है, लीज के लिए इन कंसिडरेशन कुछ रिटर्न, मतलब इन रिटर्न दिया जाता है, that is rent कहते हैं, लीज रेंट कहते हैं। तो वो लेसी देता है किसको, लेसर को देता है। इसके अलावा मेंटेनेंस होता है, मेंटेनेंस मतलब जो भी उस एसेट्स को मेंटेन करने की कॉस्ट है, रिपेयर है, टैक्सेस है, इंश्योरेंस है, ये सब की प्रोविजनिंग की जाती है कि कौन पे करेगा, जिस टाइप ऑफ लीज होती है, नेचर ऑफ लीज के बेसिस पे ये चीज़ें हो जाती हैं। इसके अलावा यहाँ पे टर्म ऑफ लीज होती है, कितने टाइम पीरियड के लिए ये लीज ऑपरेशन में रहेगी, वर्किंग में रहेगी। ओनरशिप, लीज पीरियड में हमेशा जो ओनरशिप होती है वो एसेट्स की वो लेसर के साथ ही रहती है, वो लेसी को कभी भी ट्रांसफ़र नहीं होती है, सिर्फ एसेट्स को यूज़ करने की पावर दी जाती है। टर्मिनेटिंग मतलब at the end of the lease period, जैसे लीज पीरियड ख़त्म होगा तो ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट भी टर्मिनेट हो जाएगा, Leasing खत्म हो जाएगी, है ना। तो इसका फीचर ये भी होता है कि एक टाइम पीरियड के बाद ये पूरा ख़त्म हो जाएगा, जिसकी एसेट्स थी उसके पास वापस आ जाएगी और आपको जो राइट मिला था वो भी राइट खत्म हो जाएगा। जबकि हायर परचेज में यही नहीं होता है। हायर परचेज में जब टर्मिनेशन की बात करते हैं ना तो पूरा एसेट्स ही ट्रांसफर हो जाता है, ओनरशिप भी ट्रांसफर हो जाती है। Leasing और हायर परचेज की बात की बात करें तो डिफरेंस की बात करते हैं तो वहाँ देखिए हायर परचेज में क्या होता है कि ओनरशिप ट्रांसफर होगी लास्ट इंस्टॉलमेंट के साथ, फिजिकल पोजीशन और राइट टू यूज ट्रांसफर हो जाती है इनिशियली, है ना, जब से इंस्टॉलमेंट शुरू होती है तभी से ट्रांसफर हो जाती है। लेकिन Leasing में क्या होता है कि फिजिकल एसेट्स ट्रांसफर होगी, राइट टू यूज़ ट्रांसफर होगा, पर ओनरशिप किसी भी कीमत पर ट्रांसफर होने की बात नहीं करते हैं ये लोग, है ना। तो वहाँ पर जब एंड होता है तो सब कुछ एंड हो जाता है, है ना। रिन्यू और परचेज का केस होता है, जैसे sale and leaseback वगैरह का केस होता है जो Types ऑफ लीज में आते हैं, तो वहाँ पे लीज को वापस से रिन्यू किया जाता है, या एंड ऑफ द लीज, जब लीज ख़त्म होती है तो उसको परचेज करने की बात की जाती है, जैसे फाइनेंशियल लीज वगैरह में ये चीज़ें आ जाती हैं। तो इस तरह से चीज़ों को हम इसके Features की बात करते हैं। Default, the lessee may be liable for all future payment at once receiving title of the assets in exchange. जैसे ही Leasing का टर्म आया तो जितने भी रेंट की बात आती है उसके लिए लेसी क्या हो गया, रिस्पॉन्सिबल हो गया, वो उसको वो रिपे करना ही करना है। तो बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप इस एग्रीमेंट में इंक्लूड हुए तो जितना भी उसका रेंट बनता है वो सब के लिए आप क्या हो गए, आप लाइबल हो चुके हैं। तो ये सारे उसके Features में आते हैं। अब हम बात करते हैं एडवांटेज की। तो अगर लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो Leasing का क्या एडवांटेज, देखिए एक financialservices है ना, और financialservices का क्या मतलब हो गया कि आपको फंडिंग मिल रही है, आपको बिना पैसों के, आपको पैसों से जो काम करना था वो काम हो जा रहा है आपका। अगर आप कहीं कहीं से लोन लेके कैपिटल इकट्ठा करते तो उस कैपिटल का कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट करते हैं, मतलब कोई ना कोई एसेट्स परचेज करके अपना बिजनेस रन कराते हैं, तो आपको वही एसेट्स लेके यूज़ करने की पावर मिल जा रही है बिना आपको लोन लिए, बिना आपको कैपिटल का हैवी इन्वेस्टमेंट किए हुए, तो पूरा सोर्स ऑफ फाइनेंस है। तो अगर हम लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, लेसी कौन है? लेसी वो पर्सन है जिसको राइट टू यूज़ मिला हुआ है, जिसको बिना एसेट्स खरीदे ही एसेट्स का फिजिकल पोजीशन भी मिल गया और एसेट्स यूज़ भी कर रहा है, और इन रिटर्न वो क्या पे कर रहा होगा, लीज रेंट पे कर रहा है। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो सेविंग ऑफ कैपिटल है, क्योंकि वो एक ह्यूज अमाउंट, जैसे अगर एसेट्स को अगर वही एसेट्स से चाहिए होती तो उसके लिए उसको परचेज करना पड़ता, तो एक हैवी इन्वेस्टमेंट होता है, कैपिटल उसको देना पड़ता, तब जाके वो एसेट्स परचेज कर सकता था। मान लीजिए एक कंपनी है जो फैक्ट्री है, है ना, तो फैक्ट्री में अगर वो बड़ी सी प्लांट या बड़ी सी मशीनरी परचेज करने के बारे में सोच रही है, क्योंकि वो मशीनरी आएगी तभी उसका प्रोडक्शन स्टार्ट होगा या प्रोडक्शन और अच्छे से स्मूथली होगा या वो, तो उसके लिए उसको क्या चाहिए, एक हैवी इन्वेस्टमेंट चाहिए जिससे वो उस मशीनरी को परचेज कर सके। तो एक कैपिटल का आउटफ्लो होना है, लेकिन अगर वही एसेट्स उसको थोड़े थोड़े पैसों में सिर्फ यूज़ करने के लिए मिल जाए तो उसको काम ही क्या था, प्रोडक्शन कराना, उससे वो उसको यूज़ करने के लिए मिल जा रही है और बिना ही उसको परचेज़ किए, तो उसके लिए सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग हो गया और जो कैपिटल थी उसकी सेव हो गई, वो उस कैपिटल को कहीं और इन्वेस्टमेंट कर सकती है जिससे वो परचेज़ करती है, वो हैवी इन्वेस्टमेंट वो कहीं और कर सकती है। तो लेसी के लिए अच्छा क्या है कि उसको एसेट्स भी मिल जाती है और उसकी कैपिटल भी सेव हो जाती है। फ्लेक्सिबिलिटी एंड कन्वीनियंस, तो बेसिकली पूरा Leasing टेलर मेड होता है। Tailor made in the sense मतलब कि आपको जितना लीज रेंट फिक्स करना उतना लीज रेंट फिक्स करिए, जितने टाइम पीरियड के लिए फिक्स करना उतना टाइम पीरियड फिक्स करिए। जैसे मतलब ये हो जाता है कि मुझे बस मुझे पर्टिकुलर एसेट्स लग रही है कि मेरी कंपनी में इस एसेट्स की रिक्वायरमेंट सिर्फ चार साल के लिए है, लेकिन अगर हम एसेट्स खरीदेंगे तो ये इस एसेट्स की लाइफ दस साल है, तो छः साल वो मेरे यहाँ बेकार पड़ी रहेगी। तो ऐसे सिचुएशन में क्या लगता है कि उसको परचेज़ करना मेरे लिए अच्छा ऑप्शन नहीं है। अगर हम इसे इसे किसी से लीज़ पे ले लेते हैं तो हम अपने हिसाब से सिर्फ चार साल के लिए लीज़ पे लेंगे, हमें चार साल के लिए ही काम करना है। तो tailor made in the sense कि आपको जितने टाइम पीरियड के लिए चाहिए उतने टाइम पीरियड के लिए आप कर सकते हैं, जितना जितने रेंट के लिए आप कैपेबल हैं उतने रेंट भी रेंट इसमें डिसाइड कर सकते हैं। तो ये पूरी की तरह से क्या है, फ्लेक्सिबल एंड कन्वीनियंट है लेसी के लिए कि वो अपने हिसाब से इन चीज़ों को मैनेज कर सकता है। इम्प्रूवमेंट इन लिक्विडिटी, तो लिक्विडिटी हमेशा मेंटेन रहती है। क्यों? देखिए पहली चीज़ तो कि आपको एसेट्स मिल चुकी है और आपका कैपिटल नहीं गया है, ठीक है। एक साइड तो वो आपका है कि कैपिटल आपके पास है, कैश आपका सेव हो रहा है, है ना, थोड़ा थोड़ा अमाउंट आपका जाता है लीज रेंट के फॉर्म में, that's another thing, but heavy investment आपका नहीं जा रहा है, तो आपकी कैश सेविंग हो जाती है। दूसरा ऑप्शन क्या होता है कि एक आता है ना कि सब लीज, सब लीज का जो टर्म होता है बेसिकली होता क्या है कि मैंने एसेट्स, जैसे सपोज करिए एक पार्टी आप हो गए, एक पार्टी हम है, तो आप एक ओनर हैं, राइट, एसेट्स के ओनर हैं, हमने उस पर्टिकुलर मशीनरी को आपसे लीज पे ले लिया, यूज़ करने के लिए ले लिया। अब मैं आपको लीज रेंट दे रही हूँ, आपका काम खत्म है। अगर आपने स्पेसिफिकली एग्रीमेंट में कहीं मेंशन नहीं किया कि एसेट सिर्फ मुझे लीज पे दी जाएगी, मैं इसको और किसी को लीज पे नहीं दे सकती हूँ, अगर ऐसा आपने मुझे डिनाई नहीं किया, ऐसा एग्रीमेंट में मना नहीं किया है, तो ऐसे सिचुएशन में मैं आपको लीज रेंट देती रहूँगी। और पर्टिकुलरली अगर मेरा एसेट्स का काम हो गया या मुझे लग रहा है कि नहीं मुझे और फंडिंग की ज़रूरत है, तो मैं इसी एसेट्स को किसी थर्ड पार्टी को लीज पे दे दूंगी। तो इसे कह दिया सब लीज, मतलब जो ऑलरेडी मैंने लीज पे लिया था उसी को मैंने किसी और को लीज पे दे दिया। तो लीज इस वक्त क्या हो गई, मैं उस, मैं उस एसेट्स को लीज पे दे रही हूँ, तो that is called sub lease. तो यहाँ पे मुझे उसको सब लीज पे देने की वजह से रेंट भी रिसीव हो जाएगा, तो मेरे पास लिक्विडिटी मेंटेन रहती है। मैंने जो एसेट्स लीज पे लिया उसको वापस से लीज पे दे सकती हूँ, तो लिक्विडिटी हमेशा मेंटेन रहेगी, मैं रेंट रिसीव करने लग जाऊँगी। तो, अ, Leasing से लेसी को काफ़ी फ़ायदा हो जाता है। Shifting of risk of obsolescence, जैसे मैंने बताया आपको कि, अ, दस साल की लाइफ थी, छः साल का हमें मान लीजिए यूज़ करना था, छः साल का ही हमें काम था, तो चार साल हमारा वेस्ट जाता, या चार साल का हमें काम था, छः साल हमारा वेस्ट जाता उस एसेट्स का, या एसेट्स छः साल हमने यूज़ कर लिया, या दस साल की एसेट्स से दस साल हमने यूज़ कर लिया। अब दस साल के बाद तो एसेट्स बेकार पड़ी हुई है ना, पूरा लाइफ हमने उस एसेट्स का यूज़ कर लिया, अब उसके बाद तो वो ऑब्सोलेंट है ना, बेकार पड़ी हुई है, तो उस बेकार पड़े रहने का जो रिस्क है ना वो भी आपको बियर करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपका काम हुआ आप वापस कर दो, ख़त्म काम, एसेट्स भी मुझे नहीं चाहिए वो भी नहीं चाहिए। तो वो जो बे-, जब एसेट्स यूज़ हो जाती है और बेकार पड़ी रहती है, वो रिस्क जो होता है ना कि उसको सेल करके उससे क्या निकल रहा है, क्या स्क्रैप, क्या रेसिडुअल मिल रहा है, वो सब भी लो, तो वो सब भी आपके लिए कोई रिस्क नहीं है, उसका भी वर्क आपको करने की ज़रूरत नहीं है। तो लेसी के लिए क्योंकि उसको मेंटेन ही करने की ज़रूरत नहीं, इसलिए सारे फ़ायदे ही फ़ायदे उसके लिए हो जाते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, जैसे off, off balance sheet item होता है ना, तो ये आपकी लाइबिलिटी बन रही है और ना ही इधर कैपिटल साइड में दिख रही है, तो ये एकदम ऑफ बैलेंस शीट आइटम हो जाता है। लीज रेंट आपको, अ, पीएल में दिखा के आप एक्सपेंस भी ले रहे हैं, टैक्स बेनिफिट भी ले लेते हैं लेसी, क्योंकि लीज रेंट आपको पे करना है तो पीएल में आप एक्सपेंस के रूप में दिखा देते हैं। तो इस तरह से लेसी के लिए तो कई फ़ायदे हो जाते हैं। अब हम लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं जो ओनर है, तो अगर ओनर की पॉइंट से देखें तो एक तो हायर प्रॉफिट, एसेट्स तो उनकी थी ही, अब एसेट्स थी, अब एसेट्स से वो क्या कर सकते हैं, अपने तो यूज़ कर लिए, सपोज करिए वो मेरी एसेट थी और मैंने उसको प्रॉपर यूज़ किया हुआ है, अब किसी और को चाहिए तो मैं उसी एसेट्स को दे के उससे रिकवरी भी ले रही हूँ, तो मेरे को प्रॉफिट तो हो रहा है ना, अच्छा खासा उससे रेंट भी रिसीव हो जा रहा है, तो एक तो हायर प्रॉफिट, एक एसेट से अपना काम भी कर लिया और उससे प्रॉफिट भी कमा लिया। टैक्स बेनिफिट, अ, जो लेसर होता है उसको काफ़ी टैक्स बेनिफिट होता है, मतलब क्यों बेनिफिट होता है, क्योंकि ओनरशिप किसके पास है, ओनरशिप लेसर के पास होती है, तो लेसर के पास ओनरशिप होने की वजह से जो डेप्रिसिएशन वगैरह लगाने का काम है, क्योंकि जिसके पास एसेट्स की ओनरशिप होगी डेप्रिसिएशन वही दिखा सकता है अपने, अ, अपने पीएल में, है ना, तो डेप्रिसिएशन दिखा के उसकी प्रोविजनिंग जो की जा रही है उससे उसको टैक्स बेनिफिट मिलेगा, लेसर को मिलेगा, जबकि उससे उसको इनकम भी हो रही है और वो एसेट्स भी उनके पास भी नहीं, फिर भी डेप्रिसिएशन दिखा के वो टैक्स अपना प्रॉफिट कम करेंगे और प्रॉफिट कम करके टैक्स में एडवांटेज भी ले सकते हैं। क्विक रिटर्न, उनको जब चाहिए उसको सेल करके या उसको वापस लेके या फिर उसको रेंट भी देने की वजह से उनको प्रॉपर हर महीने रेंट रिसीव हो रहा है तो उनको रिटर्न उस पर प्रॉपर मिलता रहता है उस एसेट से। अदरवाइज वो एसेट्स अगर उन्हीं के पास रहते तो जब पाँच साल दस साल बाद एसेट्स को सेल करते तभी उससे एक इनकम आती, पर अभी क्या हो गया उनको हमेशा उससे रिटर्न आ रही है क्योंकि उसको उन्होंने रेंट पे उठा दिया है। तो that is from lessor point of view बहुत सारे Leasing के एडवांटेज हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेज की। तो पहली बात तो कि पीरियोडिकल पेमेंट होता है, है ना, and funds need to be made available for the same. आप अगर हम बात करें लेसी की तो हर बार उसको पेमेंट करना है, है ना, तो उस केस में उसको उतना फंड मेंटेन रखना है कि वो लीज रेंट को पे कर सके।
Next, ownership is not available to the lessee. Ownership जो है लेसी को ट्रांसफ़र की ही नहीं गई, तो उसको कैपिटल एप्रिसिएशन जैसी चीज़ तो हो नहीं रही है। जब ओनरशिप नहीं मिली तो डेप्रिसिएशन भी नहीं दिखा सकते हैं। तो लेसी के लिए मतलब एसेट तो है, काम तो हो रहा है, उस पर खर्चा भी हो रहा है, लेकिन उसकी ओनरशिप की वजह से उसकी बैलेंस शीट में उसको कोई डेप्थ मिल नहीं रही है, राइट। तो benefit of capital appreciation are not available to the lessee. मतलब एक होता है ना कि आपने एसेट, जब आप एसेट्स परचेज करते हैं तो आपकी एसेट साइड में वो एसेट दिखती है, तो एसेट दिखती है तो आपकी नेटवर्थ वगैरह इंक्रीज हो रही है। तो अगर हम उस सेंस में बात करें तो ये पॉसिबल नहीं होता है लेसी के लिए, क्योंकि वो एसेट्स जिस जब लीज पे ली जाती है तो ऑफ बैलेंस शीट हो जाती है, मतलब वो दिखाई नहीं जाती, क्योंकि ना तो वो एसेट्स आपकी है, जब आपकी है ही नहीं तो आपकी बैलेंस शीट में दिखेगी कैसे, और ना ही वो कोई आपकी लाइबिलिटी है। तो इस केस में प्रॉब्लम क्या हो जाती है कि वो कैपिटल्स में कोई इफेक्ट नहीं डाल पा। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कि अगर financial lease होता है ना, तो जितने भी आपको लीज रेंट फ्यूचर में देने हैं ना, उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाल के उन्हें आपकी जो लेसी है उसको दिखाना पड़ता है अपनी लाइबिलिटी साइड में। तो एक तरह ये भी प्रॉब्लम होती है कि आपके पास एसेट्स भी नहीं आई और आपकी लाइबिलिटी बढ़ जाती है, है ना। तो ये सारी चीज़ें क्या हो जाती हैं आपकी इसके Features में, सॉरी इसके डिसएडवांटेज में आ जाते हैं। अब हम बात करते हैं Types ऑफ Leasing की। तो Types ऑफ Leasing में देखिए, एक तो अगर नेचर की बात करें, नेचर के बेसिस पे हम Leasing को डिवाइड करें तो दो होते हैं, एक Operating lease होती है, एक financial lease होती है। वहीं जब मेथड ऑफ लीज की बात करते हैं कि किस तरह से लीज की जाती है, तो उसमें एक आता है Direct lease आता है, sale and leaseback आता है, और तीसरा leverage lease आता है। तो बेसिकली देखा जाए तो ऑपरेटिंग और financial lease सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, बस इसके अलावा direct sale and leverage lease भी इंपॉर्टेंट होते हैं। और इन पांच के अलावा भी कई जगह आपको इससे और भी ज़्यादा लेवरेज के टाइप, सॉरी Leasing के Types आपको दिखेंगे। हम एक एक करके समझ लेते हैं। पहले हम बात करते हैं Operating lease की। तो देखिए Operating lease क्या होता है, तो this agreement can be cancel before the expiry of the lease period by providing prior notice. अगर हमने लीज लिया था पाँच साल के लिए लीज किया था, एग्रीमेंट जो किया था पाँच साल के लिए किया था, तो अगर हमने Operating lease किया हुआ है तो इस नाम अगर मेरा Operating lease का, तो इस सिचुएशन में मैं पाँच साल से पहले भी एक नोटिस देके इस लीज को ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, Operating lease हम पहचानते कैसे कि ये Operating lease होगा, तो जैसे अगर जो एसेट्स लीज पे दी जा रही है उस एसेट्स की जो लाइफ है वो टेन ईयर्स की है, मतलब इस एसेट्स से काम निकाला जा सकता था दस साल, उसकी इकोनॉमिक लाइफ टेन ईयर्स की है। तो जब हम लीज पे देंगे ना तो इस लाइफ से कम के टाइम पीरियड के लिए देंगे, मतलब हम छः साल के लिए देंगे, चार साल के लिए देंगे, पाँच साल के लिए देंगे, लेकिन हम दस साल के लिए पूरा कभी नहीं दे सकते हैं, है ना। तो यूजफुल लाइफ ऑफ एसेट्स से जो लीज पीरियड होगा वो हमेशा कम ही रहेगा Operating lease में, जबकि financial lease में ना वही टाइम पीरियड नियर बाई होता है। तो lessor can not recover the full cost of asset during the lease period. तो यहाँ पे ये बात भी ध्यान रखने वाली, Operating lease में जब लीज रेंट डिसाइड होता है ना कि कितना लीज रेंट मिलेगा लेसर को, तो लेसर कभी भी ये नहीं कर सकता कि उस एसेट्स की जितनी कॉस्ट है ना उसको वो डिवाइड करके बात कर ले। जैसे मैंने जो एसेट्स खरीदी जो मैं एसेट्स लीज पे देने वाली हूँ मान लीजिए दस लाख की एसेट थी और उसकी जो लाइफ थी वो टेन ईयर्स की थी, तो मैंने क्या किया, मैंने पाँच साल की लीज पे दिया, तो मतलब लाइफ टाइम जिसकी लाइफ थी उससे तो कम टाइम पीरियड पे दिया, लेकिन जब लीज रेंट की बात आई तो मैंने कहा कि आपको two lakh rupees per year देना पड़ेगा। तो इस तरह से मैंने क्या कर लिया, दस लाख की एसेट्स को पाँच साल में पूरा दस लाख रिकवर कर लिया। ये गलत होगा क्योंकि अगर Operating lease होगी तो फुल कॉस्ट ऑफ एसेट्स, जितने में वो एसेट्स खरीदी गई है ना, उतनी कॉस्ट आप रिकवर रेंट में नहीं कर सकते हैं, ठीक है। In such an arrangement the lessor is also liable to bear the maintenance cost. और इस केस में अगर Operating lease होती है तो जो लेसर है ना वो भी जो भी खर्चे हैं, मतलब क्योंकि ओनरशिप आपके पास है तो जो ओनरशिप से रिलेटेड खर्चे हैं ना, मतलब एसेट्स के मेंटेनेंस का, रिपेयर का, वो खर्चा भी लेसर को बियर करना पड़ता है और ये डील हो जाती है। तो अगर हम फाइनेंशियल टर्म्स में बात करें, अकाउंटिंग टर्म में बात करें, तो इंड ए एस सेवनटीन में, मतलब इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेवनटीन में इस बारे में बात किया गया था। वहाँ पे कहा गया कि Operating lease जो होती है one that is not a financial lease. Operating lease क्या होती है, वो जो कि financial lease नहीं है, सिंपली वहाँ पे यही बताया गया है, राइट। और वहीं पे I S seventeen में बताया गया कि financial lease क्या होती है, तो financial lease जो नहीं होती वो Operating lease होती है, उसकी डेफिनेशन उन्होंने दे दी। अब हम बात करते हैं financial lease की। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म होता है financial lease के लिए। तो ये क्या होता है, arrangement that is not eligible for cancellation, first thing cancel नहीं हो सकती, and the rental must be paid until the end of the lease duration. जब तक लीज ड्यूरेशन है तब तक उसका रेंट प्रॉपर तरीके से पेमेंट होना चाहिए। The duration is generally equal to the useful of life of assets. आपने सुना होगा कि आवास विकास वगैरह के जो हाउसेज होते हैं उन्हें कहते हैं नाइन्टी नाइन ईयर्स का लीज है, मतलब सौ साल की उस घर की वैल्यू होगी तो निन्यानवे साल इसको लीज पीरियड पे दिया, क्योंकि हमें पता है कि Leasing में फुल जो इकोनॉमिक लाइफ है उतने बराबर हम लीज पीरियड नहीं डिसाइड कर सकते। तो सौ साल की अगर एसेट्स की लाइफ है तो हम सौ साल लीज पीरियड नहीं रख सकते हैं, तो, तो परमानेंटली हो गया ना, तो बट ऑब्वियसली हमें उसे कम रखना होगा। लेकिन financial lease में डिफरेंस क्या हो जाता है, financial lease बहुत ज़्यादा नियर बाई होती है, मतलब उस इकोनॉमिक लाइफ के बहुत करीब होती है। तो वही कहते हैं ना नाइन्टी नाइन ईयर्स की लीज, हंड्रेड ईयर्स की लाइफ होती है, नाइन्टी नाइन ईयर्स तक क्या हो गई, लीज हो गई। तो वो useful life, useful life of assets के बहुत इक्वल होती है, बहुत नियर बाई होती है, राइट। तो as a sale of assets the lessee show such a lease assets in his balance sheet. तो यहाँ पे क्या होता है, जो लेसी होता है, अगर financial lease होती है ना, तो उसके, उस केस में वो अपनी एसेट्स को बैलेंस शीट में शो कर सकता है। क्यों? क्योंकि इसमें जो लीज पीरियड होता है ना बहुत लंबे समय के लिए होता है, वो चालीस साल पच्चीस साल, मतलब वो लॉन्ग टाइम पीरियड का लीज एग्रीमेंट होता है, financial lease होता है। और जो यहाँ पे एक तो हम एसेट्स को भी दिखा सकते हैं, और दूसरी बात जितने मेरे लीज रेंट ड्यू हैं, मतलब सपोज करिए कि मैंने नाइन्टी नाइन ईयर्स वाला लीज लिया हुआ है, तो ऐसे सिचुएशन में मेरे फ्यूचर के जितने भी ली रेंट बनेंगे, लीज रेंट बनेंगे, उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाल के उसको हम कहाँ दिखाएँगे, अपनी बैलेंस शीट में दिखाएँगे। तो मान लीजिए कि अगर नाइन्टी नाइन ईयर्स के लीज है और टेंथ ईयर हमने क्रॉस कर लिया है, तो एटी नाइन ईयर्स का जो मेरा लीज रेंट होगा उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे और टोटल अमाउंट कहाँ दिखाएँगे, हम बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड में दिखाएँगे। तो ये एक इसमें होता है।
अब I S seventeen ने इसको कैसे डिफाइन किया, तो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ने क्या कहा कि financial lease क्या होती है, तो in a financial lease the lessor transfer to the lessee substantially all the risk and reward identical to the ownership of the assets. मतलब यहाँ ओनरशिप ट्रांसफर भले नहीं की जा रही है, लेकिन ओनरशिप से रिलेटेड जो जो ये कहते हैं ना कि भाई जो जिसके जो ओनर होगा वही तो इसके खर्चे बियर करेगा, इंश्योरेंस कौन देगा, जो ओनर होगा, है ना। तो मतलब ओनरशिप से रिलेटेड जितने भी इसके रिस्क और रिवॉर्ड होते हैं ना, वो सारे के सारे क्या कर दिए जाते हैं, ट्रांसफ़र किए जाते हैं लेसी को। Whether or not the title is eventually transfer, title नहीं ट्रांसफ़र की गई, ओनरशिप नहीं ट्रांसफ़र कर दी जाती जनरली, लेकिन हाँ बाकी जो उसके रिस्क एंड रिवॉर्ड है ना वो जनरली ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं। मतलब जो ये कहते हैं कि ये ओनरशिप से रिलेटेड चीज़ें हैं वो सब ट्रांसफ़र रहती है। इसको हम financial lease कहते हैं। Financial lease बेसिकली आप समझिएगा ना कि कहीं ना कहीं ये जो इसका लीज रेंट भी होता है ना वो उतना होता है जिससे कि कॉस्ट आपकी बियर हो जाती है, मतलब पूरी की पूरी कॉस्ट रिकवर हो जाती है। बट ऑब्वियस सी बात है जब आप पूरे लाइफ के लिए, ऑलमोस्ट लाइफ के लिए आप लीज पीरियड डिसाइड कर रहे हैं तो लीज रेंट भी ऐसा होना चाहिए ना कि कॉस्ट की रिकवरी करता हो। तो financial lease इसीलिए ना ये बैलेंस शीट में शो होता है। क्लियर है। अब हम बात करते हैं Direct lease की। तो Direct lease क्या होता है, a firm acquires the right to use an asset from the manufacturer directly. जब यहाँ पे जैसे सपोज करिए कि मुझे कोई मशीनरी या कोई इक्विपमेंट परचेज करना है, मतलब इक्विपमेंट लीज पे लेना है, तो जो इक्विपमेंट का मैन्युफैक्चरर है ना हमने उसी से लीज पे ले लिया, तो हम उसको क्या कहेंगे, Direct lease कहेंगे। The ownership of the assets leased out remain with the manufacturer itself. तो ऑब्वियस सी बात है जो मैन्युफैक्चरर जिसने बनाया उस इक्विपमेंट को, जिसने मशीनरी को बनाया, ओनरशिप अभी उसी के पास है। अदरवाइज होता क्या है कि भाई मैन्युफैक्चरर सेल कर देता है और जिसको सेल करता है वो अब ओनर बन जाता है, फिर ओनर किसी को लीज पे देगा तो वो एक अलग हो गया। लेकिन यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरर से ही लीज पे ले ले रहे हैं, तो ओनरशिप किसके पास रहेगी, मैन्युफैक्चरर के पास ही रहेगी। देखिए Direct lease में भी ना दो तरीके के लीज आते हैं, एक बाईपैराटाइट लीज आता है, एक ट्राई, अ, ट्राईपैराटाइट लीज आता है। बाईपैराटाइट मतलब क्या हो गया, एक तरीके से समझिए दो Parties इन्वॉल्व रहेंगी। तो यहाँ पे क्या हो गया, इक्विपमेंट का सप्लायर जो होता है, मतलब जो मैन्युफैक्चरर होता है बेसिकली, वो क्या होता है, वो लेसर होता है, और दूसरी पार्टी क्या होती है, lessee, just like Operating lease. वहीं पे ट्राईपैराटाइट लीज की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाता है, इक्विपमेंट का सप्लायर एक हो गया, लेसर अलग हो गया, लेसी अलग हो गया, तीन पार्टी इंक्लूड हो जाती हैं, है ना। तो sale and at self lease वगैरह जो होती है वो इसी के Types में आ जाती हैं। तो ये सब Direct lease के ही पार्ट में आता है। नेक्स्ट आता है sale and leaseback. इसका मतलब समझिएगा, पहले एसेट्स को सेल कर देंगे और वापस से क्या करेंगे, लीज बैक करेंगे। The firm sales an asset that is owns and then lease to the same asset back from the buyer. देखिए मैंने पहले ही भी बताया कि जो पूरा Leasing है financial services है, सोर्स ऑफ फाइनेंस है, पैसे इकट्ठा करने का तरीका है, है ना। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, सपोज करिए एबीसी एक कंपनी है, तो एबीसी एक कंपनी के पास एक एसेट्स है, है ना, कोई बिल्डिंग है सपोज करिए। अब उस बिल्डिंग में उनका ऑफिस चलता है, पर उनको पैसों की बहुत ज़रूरत है, तो उन्होंने क्या किया, अब इस बिल्डिंग को एक सेकेंड पार्टी को सेल कर दिया। जब सेकेंड पार्टी को जब सेल कर दिया तो ओनरशिप भी ट्रांसफ़र हो गई, एसेट्स भी चली गई, अब तो वो किसी और की एसेट्स हो गई, उस सेकेंड पार्टी की एसेट्स हो गई।
फिर ये क्या करेंगे, क्योंकि वो उस एसेट्स में इनकी उस बिल्डिंग में उनका काम होता है, तो उन्होंने क्या किया, उस सेकंड पार्टी से बोला कि अब आप यही एसेट्स मुझे लीज पे दे दीजिए। तो अब उन्होंने क्या किया, उस सेकंड पार्टी से उस एसेट्स को कैसे ले लिया, लीज पे। अभी क्या हुआ, सेकंड पार्टी से उन्होंने लीज पे ले लिया, तो अभी क्या हुआ, उनकी जो फंडिंग की रिक्वायरमेंट थी वो पूरी हो गई और एसेट्स को यूज़ कर रहे हैं, पोजेशन उनके पास हो गया एसेट्स का। भाई ऑफ, वो बिल्डिंग उन्हीं की थी तो उन्हीं के पास रहेगी यूज, क्योंकि पोजेशन आ गया ना, पोजेशन तो यहाँ ट्रांसफर हो जाता है लीज में, सिर्फ ओनरशिप ट्रांसफर नहीं होती है। सेल कर दिया तो ओनरशिप वो सेकंड पार्टी के पास है, लेकिन वो बिल्डिंग यूज़ ये अभी कर सकते हैं। तो that is what sale and lease back. पहले सेल कर देंगे, फिर उसी से लेके उसको वापस से लीज पे लेके उसको यूज़ करते हैं। तो that is sale and lease back. Last है leverage lease. अब leverage lease की जब बात करते हैं तो वो क्या होता है, देखिए leverage lease is the same as a direct lease except that third party the lender is involve in addition to the lessor, lessee and lessor. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ना तीन लोग इन्वॉल्व हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो तीसरा पर्सन इन्वॉल्व हो रहा है ना, वो कौन हो रहा है, वो एक बॉर, वो लेंडर है, मतलब जो लोन देता है, ऐसे समझिएगा, जो लोन देने वाला पर्सन होता है ना, वो वहाँ पे, अ, लेंडर इन्वॉल्व हो जाता है। इसका मतलब क्या है, leverage lease है। तो यहाँ पे क्या होता है कि एक, अ, जैसे जो आपकी मान लीजिए कि मैं हूँ, मान लीजिए सपोज करिए मैं हूँ, अब मैं, मुझे एक एसेट्स खरीदनी है, ठीक है, तो एसेट्स खरीदनी तो मैंने पहले क्या किया कि एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से उस, अ, उससे क्या किया, लोन ले लिया। अब लोन ले लिया उनसे और लोन लेके उस एसेट्स को परचेज़ कर लिया। अब जब एसेट्स परचेज़ कर ली तो परचेज़ करने के बाद मुझे अब उनका ई एम आई देना, उनका रेंट देना है और मुझे एक्स्ट्रा भी इससे अर्न करना था। तो मैंने इसी एसेट्स को क्या कर दिया, या मेरी ज़रूरत पूरी हो गई तो मैंने इसी एसेट्स से क्या कर दिया, इसको लीज पे उठा दिया। तो अब यहाँ पे तीन लोग हो गए, एक जिसका मेरा लोन चल रहा है, जिसकी वजह से, जिसने मुझे पैसे दिए, जिससे मैंने इस एसेट्स को खरीदा है, दूसरा मैं ओनर हो गई इस एसेट्स की क्योंकि मैंने परचेज कर लिया है और अब मैं इसको उठा के किसी को लीज पे दे रही हूँ। तो यहाँ पे कौन हो गया, तीन Parties इन्वॉल्व हो गई। तो the lender part, partially finance the purchase of the assets. तो कुछ पैसे तो मेरे पास रहे होंगे और कुछ मैंने लोन ले लिया था, है ना। तो वो क्या करता है, परचेज ऑफ द एसेट्स में आपको हेल्प करता है और फिर उसी एसेट्स को आप लोग क्या कर देते हो, लीज कर देते हो। और फिर जो होता है, जो लेसर होता है बेसिकली जिसका, जिसने खरीदा था उस एसेट्स को, वो क्या हो गया, वो बॉरोवर हो गया। तो लेंडर एंड बॉरोवर तो चल ही रहे हैं, दूसरी तरफ वो क्या हो जाता है, जो बॉरोवर है वो लेसर भी बन जाता है और थर्ड पार्टी एक आ जाती है जिसको हम लेसी कह देते हैं। तो बॉरो जो ओनर है ना, वो दो रोल प्ले करता है, एक तो वो बॉरोवर भी है, दूसरा वो लेसर भी है। क्लियर है? तो यहाँ पे इस तरह से leverage lease कहते हैं। तो बेसिकली इसको हम इस डायग्राम से समझ लीजिए कि लेसर, लेसी और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन तीन लोग हो जाते हैं, है ना। तो यहाँ पे क्या हो गया कि फंड, अ, बोरो करके इन्होंने, लेसर ने क्या किया, एसेट्स एक्वायर किया, फिर उसी एसेट्स को क्या कर दिया, लीज एग्रीमेंट के थ्रू लीज पे दे दिया, किसको, लेसी को दे दिया। और अब जो लेसी है वो क्या करेगा, जो लीज रेंट है वो लेसर ने क्या किया, मुझे मत दीजिए, आप फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को पे कर दीजिए। तो लीज रेंट किसको मिल रही है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को मिल रही है। अगर इसके बाद भी कुछ बच जाता है तो फिर वो लेसर पे कर देता है। That is all about, uh, types of leasing. I hope आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best. Thank you so much.